सो हेलो एवरीवन, आज हम शुरू करने वाले हैं amines को। तो इसको बेसिक से स्टार्ट करेंगे और इसको एडवांस तक पढ़ेंगे। तो आइए इसको शुरू करते हैं। देखिए amines क्या होते हैं, बेसिकली अमोनिया के डेरिवेटिव्स हैं, राइट। आपको मालूम है N H three, N H three आपका क्या है, अमोनिया है। अमोनिया के बारे में सारा संसार जानता है, इसमें कोई नई बात नहीं है। तो amines जो होते हैं अमोनिया के डेरिवेटिव्स। अब क्या करो, एक हाइड्रोजन निकालो और इसके जगह पे आपको क्या करना है, आर जोड़ना है, आपको मिलेगा एन एच टू आर। ये क्या है, amines है। और क्या करो आप फर्दर इसे एक हाइड्रोजन निकालो और आर वन जोड़ो, क्या मिलेगा आपको, amines मिलेगा। तो कुछ नहीं करना आपको। फर्दर हम क्या करते हैं, एक हाइड्रोजन निकालते हैं, are to add करते हैं, तो हमको क्या मिलेगा, amines मिलेगा। ठीक है, ये क्या है आपके amines हैं। तो हमने ये देखा जो amines are basically derivatives of ammonia. Ammonia से क्या करो, हाइड्रोजन रिप्लेस करो, अल्काइल ग्रुप अटैच करो, then you will get amines. अब ये अल्काइल ग्रुप आपके अराइल भी हो सकते हैं। अब देखो क्या करो आप, इधर से हम बात करते हैं, एन एच थ्री है, हाइड्रोजन हटाया, इधर हम देखो एक अपना फेनिल रिंग लगाते हैं, इसको आप क्या बोलते हो, ए आर से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम अराइल भी बोलते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब आपको ऐसे मिलेगा, बेंजीन रिंग लगाओ, इसके खोपड़ी पे क्या लिखोगे आप, एन एच टू। फर्दर क्या करो आप, हाइड्रोजन निकालो, अगेन एक ग्रुप लगा देते हैं, एक अगेन अराइल ग्रुप लगाओ, तो इधर भी आपको क्या मिलेगा, ये भी आपको amines ही मिलेंगे, इधर आपका एक हाइड्रोजन। फर्दर आप क्या करो, हाइड्रोजन निकाल दो, एक अराइल ग्रुप लगा दो, इसको फेनिल भी बोलते हो, आप पढ़े भी होगे इसको। तो देखो चलो इधर आपको शॉर्ट में इसको पीएच लिख देते हैं। तो देखो कितने पीएच ग्रुप हो गए इसके पास, तीन। तो हमने देखा amines जो होते हैं, आप अमोनिया से क्या करो, हाइड्रोजन रिप्लेस करो और अल्काइल ग्रुप लगाओ या अराइल ग्रुप लगाओ, तो आपको क्या मिलेगा, amines मिलेगा। तो अब इसको नोट डाउन करो और हम फर्दर पढ़ेंगे क्लासिफिकेशंस ऑफ अमाइन। तो हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ amines. तो amines के क्लासिफिकेशन हम बात करेंगे on the basis of number of hydrogen atom, right. देखो आप हेडिंग लगा लो, क्लासिफिकेशन ऑफ Classification of amines. अब जो हमारे amines हैं उनके क्लासिफिकेशन को हम देखेंगे। देखो हमने क्या लिया था, एन एच थ्री अमोनिया। इससे क्या कर रहे हो आप, अल्काइल ग्रुप ऐड कर रहे हो और हाइड्रोजन निकाल रहे हो, तो अब पा रहे हो एन एच टू आर। अब ये तुम्हारा होगा one degree amine, right, one degree amine. Further क्या कर रहे हो आप, हाइड्रोजन निकाल रहे हो, अल्काइल जोड़ रहे हो, तो तुमको मिल रहे हैं इस टाइप से। अब इधर देखो हाइड्रोजन आपका कितना बचा, एक निकाल दिए हो कितने, दो, तो इसको आप बोलोगे टू डिग्री अमाइन। फर्दर आप क्या कर रहे हो, हाइड्रोजन निकाल रहे हो, अल्काइल ग्रुप ऐड कर रहे हो, तो आपको मिलेगा थर्ड डिग्री। ठीक है, पुलिस वाला थर्ड डिग्री नहीं है, अपना केमिस्ट्री वाला थर्ड डिग्री है। तो इसको आप बोलोगे थर्ड डिग्री अमाइन। अब वन डिग्री अमाइन को आप प्राइमरी भी बोलते हो, टू डिग्री को आप सेकेंडरी भी बोलते हो, और इसको आप क्या बोलते हो, टर्सरी भी बोलते हो, टर्सरी अमाइन। तो हमने देखा जो हमारे amines हैं दे आर बेसिकली तीन टाइप्स हम इसको क्लासिफाइड कर सकते हैं, one degree amine, two degree amine and third degree amine. ठीक है, तो देखो इसी तरीके से अगर आप देखो इस टाइप से क्वेश्चन की बात हम भी कर सक-, सकते हैं। तो ये आपका बेंजीन रिंग है, इसमें हमने क्या लगा दिया, एन एच टू। बताओ अमोनिया से अगर आप एन एच थ्री को बेस मानो, किसको, एन एच थ्री, इसको, इसके पास कितने हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन है, कितने बचे हैं, दो, तो इसको आप क्या बोलोगे, वन डिग्री अमाइन। इसी तरीके से मान लो एक और क्वेश्चन लेते हैं हम, एन लगाओ, इधर एक बेंजीन रिंग, इधर हाइड्रोजन, बोलो कितने हाइड्रोजन रिप्लेस किए हमने, दो, तो इसको तुम क्या बोलोगे, this is your two degree amine. और अब बात कर सकते हो, देखो हमने रिंग बनाया एन, अब इधर देखो एक आर लगा दो, इधर भी एक आर लगा दो, बताओ इसका डिग्री क्या होगा। देखो हाइड्रोजन है नहीं, तीन हाइड्रोजन हम रिप्लेस कर चुके हैं, तो ये आपका कहलाएगा थर्ड डिग्री अमाइन। और भी अब बात कर सकते हो, आपके पास काफी क्वेश्चन हो सकते हैं। अब देखो ए एन लिख दो और इसके साथ क्या लिखो, सी एच थ्री का होल थ्राइज, तो ये भी आपका क्या है, ऐसे एन लिख रहे हो, C H three, C H three, C H three, तो ये भी होगा आपका थर्ड डिग्री अमाइन। तो इस तरीके से दोस्तों हमने देखा जो हमारे amines हैं दे आर बेसिकली तीन, अ, टाइप से हम उनको क्लासीफाई किए हैं, 1 degree, 2 degree and third degree. अगर आप एक हाइड्रोजन रिप्लेस करते हो then you can say the that is 1 degree amine. If you are, uh, removing 2 hydrogen then you can say that is 2 degree amine और सेकेंडरी अमाइन। सिमिलरली अब 3 हाइड्रोजन रिप्लेस करोगे then you will get third degree amine. तो हमारा बेसिक सा इंट्रोडक्शन था। तो स्टूडेंट अब हम बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ amines की। तो हेडिंग लगाओ स्ट्रक्चर ऑफ amines. तो amines के स्ट्रक्चर की बात करेंगे हम लोग, ठीक है। अब देखो, आप आपको मालूम है अमोनिया के स्ट्रक्चर आप जानते हो, एन एच थ्री है। अब इधर देखो नाइट्रोजन है, इसके पास देखो क्या है, लोन पेयर। अब इस तरीके से आपका लोन पेयर है, हाइड्रोजन है, तो इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर कैसा है, पिरामिडल, पिरामिडल स्ट्रक्चर है। अब देखो अगर आप पिरामिडल टेट्राहेड्रल की बात करते हो, अगर टेट्राहेड्रल जैसा कि आपने देखा है सी एच फोर मेथेन में, तो उस वाले केस में आपका बॉन्ड एंगल होता है 109 डिग्री 5 मिनट, ठीक है। किस केस में, जैसे आप देखो मेथेन ले लो, तो इसमें आपका जो बॉन्ड एंगल होगा 109 डिग्री 5 मिनट, लेकिन इसमें आपका बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 5 मिनट से कम होता है। क्यों, इसका रीजन क्या है, लोन पेयर। लोन पेयर की वजह से क्या होता है, रिपल्सन होता है, इसलिए इसमें जो बॉन्ड एंगल होगा ये आपका 108 डिग्री होता है। अब हम बात करें किसमें, amines की स्ट्रक्चर में, तो एक हम एग्जांपल ले लेते हैं। देखो एन सी एच थ्री का होल थ्राइस, ये आपका देखो थर्ड डिग्री अमाइन है। अब इस थर्ड डिग्री अमाइन का भी स्ट्रक्चर बनाओ। देखो इसके पास क्या है, लोन पेयर, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है। अब इससे आपके तीन ग्रुप लगे हैं, C H three, C H three, इधर भी क्या आपका सी एच थ्री। तो इसका जो ज्योमेट्री होगा वो कैसा होगा, पिरामिडल होगा, और जो बॉन्ड एंगल होगा दिस विल बी 108 डिग्री। अब इसका रीजन क्या है, दिस लोन पेयर, इस लोन पेयर के वजह से जो बॉन्ड एंगल होता है, जैसे इस केस में हम देख रहे हैं जो बॉन्ड एंगल है कितना होता है, 109 डिग्री 5 मिनट। 109 डिग्री 5 मिनट ना होकर कुछ कम होता है, इसका रीजन क्या है, दिस, देखो लोन पेयर और बॉन्ड पेयर के बीच का क्या है, रिपल्सन है। तो इसमें हम जो देख रहे हैं हमारा ये सी एन ई, ई को हम क्या बोल दो, ई आपका है सी एच थ्री ग्रुप, और इधर ये देखो ये भी आपका क्या है, ये वाला कार्बन सी एच थ्री। तो हम ऐसा बोल सकते हैं जो बॉन्ड एंगल है 108 डिग्री है, या तो ऐसे बोल दो कार्बन नाइट्रोजन कार्बन, इसके बीच का जो एंगल है 108 डिग्री, इस कार्बन नाइट्रोजन और कार्बन के बीच के बॉन्ड एंगल है 108 डिग्री। इसका रीजन क्या है, दिस लोन पेयर, ठीक है, लोन पेयर की वजह से क्या होगा, रिपल्सन होगा, जिससे इसका शेप भी क्या हो जाता है, पिरामिडल हो जाता है। दिस लोन पेयर की वजह से इसका बॉन्ड एंगल क्या होता है, थोड़ा सा कम हो जाता है, बस इतना इसी बात है। अब हम बात करेंगे इसके आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर की। तो ये तो था इसकी ज्योमेट्री की बात। तो स्टूडेंट अब हम बात करेंगे आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर, आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर। अब, अब इसके हम आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर की बात करेंगे। देखो हम लोगों ने देखा जो हमारे amines है ये आपके 1 डिग्री, आर एन इस नाइट्रोजन से देखो दो अल्काइल ग्रुप 2 डिग्री। अब इसी नाइट्रोजन से आप क्या करो, थ-, तीन अल्काइल लगाते होते होगा थर्ड डिग्री अमाइन। 1 डिग्री 2 डिग्री 3 डिग्री, ये जो amines है आपके डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप है, राइट। ये तीनों आपके क्या है, डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप, ये आपके डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप है, इनकी जो प्रॉपर्टीज होंगी वो डिफरेंट होंगी। तो पहले हम बात करते हैं इसके आईयूपीएसी नेम की। देखो जी, इसका जो आईयूपीएसी नेम हम सिंपली क्या करेंगे, आपको एल्केन और उसके बाद लिखना है अमाइन, एल्केन अमाइन, ये हो गया आपका आईयूपीएसी नाम। अगर आपका कॉमन नेम की बात करो, कॉमन नेम, तो कॉमन नेम क्या होगा, अल्काइल, उसके बाद लिखना है अमाइन, अल्काइल अमाइन। अरे जिस तरीके से घर पे बोलने वाला नाम ना होता, चिंटू पिंटू सोनू मोनू, आपका क्या है, कॉमन नेम है। और इस तरीके का जो आपका आईयूपीएसी नाम है, स्कूल वाला नाम, थोड़ा देखने में क्या रहता है, सुनने में सही लगता है, वो आपका क्या है, अल्काइन अमाइन। तो एल्केन अमीन आपका क्या है, आईयूपीएसी नेम, और कॉमन नेम क्या है, अल्काइल अमाइन। अब एक एग्जाम्पल से समझते हैं इसको। C H three N H two, इसका पहले हम बात करेंगे। देखो आईपी से हम क्या लिख रहे हैं, आईयूपीएसी नाम, और सी एन से क्या होगा, कॉमन नेम। आईयूपीएसी नाम देखो क्या लिखना है, एल्केन अमाइन, कार्बन कितना है, एक, एक के लिए आप क्या लिखोगे, मेथेन।
मेथेन, और इसके बाद क्या लिखोगे? अमाइन। ई नहीं लिखेंगे, ठीक है, मेथेन के बाद ई नहीं लिखेंगे, दो वोवेल एक साथ आप नहीं लिख सकते हो, ठीक है। कॉमन नेम क्या होगा? अल्काइल, एक कार्बन है तो मिथाइल, उसके बाद क्या लिखोगे? अमाइन। इसका नाम हो जाएगा मेथेन अमीन और कॉमन नेम मिथाइल अमाइन। चलो क्वेश्चन नंबर वन बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखो, अगर आप इस तरीके से लिखते हो C H three C H two N H two, carbon कितने हैं? दो, तो दो के लिए आप क्या लिखोगे? I P S C में एथेन और अमाइन, अब क्या करोगे? ऐड कर दो। अगर इसके कॉमन नेम की बात करेंगे तो दो कार्बन के लिए क्या लिखोगे? इथाइल और लिख दोगे अमाइन। तो हम कुछ क्वेश्चन लिखने जा रहे हैं, पहले आप उसको प्रैक्टिस करोगे, खुद लिखोगे उसका नाम, उसके बाद क्या होगा, हम खुद लिखेंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट हमने कुछ क्वेश्चन लिखा है जो एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक से हमने लिया है। तो क्वेश्चन है, देखो इन सब का आपको क्या करना है, आईपीएससी नाम लिखना है, राइट। अब इधर देखो C H three C H two C H two N H two, तो आपको मालूम है जो फंक्शनल ग्रुप है, फंक्शनल ग्रुप का क्या है, एन एच टू। जब भी आप काउंटिंग करोगे किस वाले कार्बन से, जिधर से एन एच टू ग्रुप क्या हो आपको जल्दी से मिले, तो इधर इसका नाम लिखोगे वन टू थ्री। देखो वन पे क्या है, एन एच टू है, कार्बन कितने हैं, तीन, तो तीन कार्बन के लिए आप क्या लिखोगे, प्रोपेन। लास्ट में क्या आपको ऐड करना है, अमीन, तो हो जाएगा प्रोपेन अमीन। अब इस वाले में देखो आप वन टू थ्री, आप काउंटिंग किधर से भी कर सकते हो, वन टू थ्री। सेकेंड वाले पर देखो आपका क्या लगा है, एन एच टू ग्रुप, जो आपका फंक्शनल ग्रुप है कार्बन नंबर टू से अटैच है, तो इसका आपका नाम होगा, लिखोगे प्रोपेन। अब देखो टू पर क्या है, अब इधर आप लिखोगे प्रोपेन टू एमीन, पोजीशन बताओगे सेकंड नंबर पे आपका क्या लगा है, एन एच टू ग्रुप लगा है। ये वाला देखो आपका इंपॉर्टेंट है। अब इस वाले एमीन की डिग्री कितनी है, टू डिग्री। अब जब टू डिग्री अमीन होगा तो हम क्या किससे लिखेंगे, एन से रिप्रेजेंट करेंगे, राइट। इसका नाम ऐसे आप लिखोगे, छोटे वाले ग्रुप को आप मानोगे एज अ प्रीफिक्स, छोटे वाले ग्रुप को मानोगे प्रीफिक्स, और जो आपका बड़ा वाला ग्रुप होगा इसको आप मानोगे रूट वर्ड। और कैसे लिखोगे, देखो आप लिखोगे इसको एन लगाओगे, राइट। एन पहले लिखोगे इसके लिए, देखो एन पे क्या है, एक ग्रुप है, उस ग्रुप का नाम है मिथाइल। कार्बन कितना है, एक, तो एन मिथाइल। अब कार्बन कितने, वन टू, एन मिथाइल उसके बाद लिखोगे दो के लिए एथेन और लास्ट में जोड़ोगे अमीन। तो हमने बेसिकली इसमें क्या किया, टू डिग्री अमाइन है, वन डिग्री से डिफरेंट है, इसके लिए अपन क्या करो, करेंगे, जो छोटा वाला ग्रुप होगा उसको प्रीफिक्स मानोगे, बड़े वाले ग्रुप को आप रूट वर्ड मानोगे। एन से आपका क्या लगा है, छोटा ग्रुप, उसको आप बोलोगे मिथाइल, एन मिथाइल, दो कार्बन के लिए एथेन, एथेनामीन, राइट। अब इस वाले में देखो इधर आपका एन एच टू है दो, जो कि फंक्शनल ग्रुप है, इधर आपके डबल बॉन्ड, तो प्रायोरिटी किसको दोगे, फंक्शनल ग्रुप आपका डोमिनेट कर जाएगा किससे, डबल बॉन्ड से। तो काउंटिंग होगा वन टू थ्री, कितने कार्बन, तीन, तीन के लिए आप लिखोगे प्रोप। देखो सेकंड पे क्या, double bond prop two E N E, double bond के लिए क्या लिखोगे, इन, और वन पे क्या है, अमाइन। तो जब भी फंक्शनल ग्रुप हो डबल बॉन्ड हो तो प्रायोरिटी आप किसको दोगे, फंक्शनल ग्रुप को। अब इधर देखो आपका कौन सा अमाइन है, थर्ड डिग्री अमाइन। तो अब देखो इसमें सारे ग्रुप क्या है, सिमिलर है, तो अब एक ग्रुप आपका क्या होगा, एक आपका रूट वर्ड हो जाएगा और दो आपके क्या होंगे, प्रीफिक्स। तो एन पे कितने मिथाइल है, दो, तो लिखोगे आप एन, दो के लिए क्या होगा, एन कामा एन, कितने मिथाइल, दो, तो लिखोगे one comma N di methyl methanamine, N comma N di methyl methanamine. अब इसका नाम देखो क्या होगा, या तो देखो वन पे क्या आपका N H two group amine लगा है, या तो इसको लिखो आप बेंजीन अमाइन, या इस ये आईयूपीएसी द्वारा एक्सेप्टेड नेम है इसका एनिलीन। इसका आईयूपीएसी नेम क्या है, एनिलीन भी है। इसको बेंजीन, सॉरी आईयूपीएसी ने क्या किया है, एक्सेप्ट किया एज ए आईयूपीएसी नेम। तो इसका आप तो बेंजेनामीन बोलो या तो एनिलीन बोलो। अब इस वाले का देखो, ये इधर आप वन बोलोगे, टू थ्री फोर, फोर पे क्या आपका ब्रोमो, तो फोर ब्रोमो बेंजेनामीन, तो इसका नाम हो जाएगा फोर ब्रोमो बेंजेनामीन। तो इस तरीके से आपको काफी क्वेश्चन मिल सकते हैं। तो ये हमारा आईयूपीएसी नाम खत्म हुआ। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके प्रिपरेशन मेथड की बात करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।